Hello friends, welcome to my channel Sweta's Sweet home. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं quick and easy starter recipe लेकर आई हूं जो एक चाइनीज़ डिश है। तो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं Cabbage Manchurian gravy। तो बहुत ही क्विक एंड ईजी रेसिपी है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें लगेगा वन बोल के बराबर कद्दूकस किया हुआ कैबेज यानी ग्रेट किया हुआ कैबेज एक बोल के बराबर, टू टेबलस्पून मैदा refined flour, one tablespoon cornflour add किया है मैंने, some salt according to taste, नमक स्वाद अनुसार, वन टीस्पून के बराबर मैंने इसमें सोया सॉस ऐड किया है, वन टीस्पून विनेगर ऐड किया है मैंने। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। One teaspoon black pepper powder, काली मिर्च का powder, one teaspoon red chilli powder, लाल मिर्च का powder, one teaspoon green chillies हरी मिर्च, वन टीस्पून जिंजर अदरक, वन टीस्पून गार्लिक लहसुन एंड थ्री टेबलस्पून के बराबर फाइनली चॉप किया हुआ अनियन यानी बारीक कटा हुआ प्याज। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून के बराबर बेकिंग पाउडर ऐड करूँगी, इससे हमारा मंचूरियन सॉफ्ट बनेगा। अब हम सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमें इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं बहुत ही थोड़ा, बट ये ईजिली बाइंड हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी कैबेज में मॉइस्चर होता है, तो बहुत ही अच्छे से बॉल्स बन जाएँगे इसके। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बॉल्स बनाने का मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। मैंने इसमें वाटर बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है, so no need of adding water. If you require then only you can add some water. तो ये अपने मॉइस्चर से बहुत ही अच्छे से बाइंड हो रहा है, आप देख सकते हैं, और बॉल बिल्कुल परफेक्ट बन रहे हैं। तो स्मॉल या बड़ा जैसा भी साइज़ आप बना सकते हैं, इस तरह से हम बना के रख लेते हैं। तो अब हमारे मंचूरियन बॉल सारे सेकने के लिए तैयार है। अब मैंने पैन में ऑलरेडी ऑयल लिया है और इसे अच्छे से हीट कर लिया है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे ब्राउन होने तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तो इसे around seven to ten minutes लगेंगे चारों तरफ से सिकने के लिए। तो मंचूरियन बॉल्स के रंग चेंज होने लगे हैं, आप देख सकते हैं। तो ये परफेक्ट ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो सारे मंचूरियन बॉल्स तैयार है। अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। तो एक पैन में मैंने ऑलरेडी दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल ऐड किया है और मीडियम फ्लेम पर हम कुक करेंगे। वन टीस्पून के बराबर जिंजर ऐड करेंगे, वन टीस्पून गार्लिक, तो अदरक और लहसुन ऐड किया है मैंने। इसे हम सौटे करेंगे अराउंड वन मिनट्स के लिए मीडियम फ्लेम पर।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ कप के बराबर onion and half cup capsicum. तो शिमला मिर्च और प्याज ऐड किया है मैंने स्क्वायर पीसेस में कट करके और सम चिलीज यानी हरी मिर्च दो स्लिट किए हुए। अब हम इसे एक से दो मिनट पका लेंगे तो इसे ओवर कुक नहीं करना है। अब मैं इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी। ये चिली फ्लेक्स है वन टीस्पून के बराबर, यानी लाल मिर्च, वन टीस्पून ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर। अब फोर टेबलस्पून के बराबर मैं ऐड करूँगी टोमेटो केचप। अब मैं इसमें विनेगर ऐड करूँगी वन टीस्पून के बराबर and one teaspoon soya sauce. अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन कप के बराबर कॉर्नफ्लोर स्लरी, यानी वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर में मैंने पानी ऐड कर लिया था और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया था। तो मैं ये ग्रेवी वाला बनाऊँगी, इसीलिए तो मैंने इसमें एक कॉर्नफ्लोर की स्लरी ऐड की है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं इसमें और थोड़ा पानी ऐड करूँगी क्योंकि हमें ग्रेवी बनाना है। तो टोटल इसमें हमें वन कप के बराबर पानी ऐड करना है, यानी वन कप ऑफ़ वाटर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मैं इसमें Cabbage Manchurian ऐड करूँगी। अब मैं इसमें सम सॉल्ट ऐड करूँगी, यानी नमक स्वाद अनुसार, बट बहुत ही थोड़ा ऐड करना है क्योंकि टोमेटो सॉस में भी ऑलरेडी नमक होता है और मंचूरियन में भी हमने नमक डाला था। अब हम इसे एक बॉयल आने देंगे और तीन से चार मिनट इसे पकने देंगे। आफ्टर थ्री फोर मिनट्स मैं इसमें ऐड करूँगी कोरिएंडर्स। आप चाहे तो इसमें स्प्रिंग अनियन भी फाइनली चॉप किया हुआ डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं और फ्लेम हम बंद कर देंगे। तो हमारी Cabbage Manchurian gravy बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी एंड यमी बना है। इसे एंजॉय कीजिए friend and keep on watching my latest upcoming videos.